नमस्कार साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम 24 दिसंबर 2021 का सेकंड शिफ्ट का पेपर लेके आए हैं, जिसमें आज हम पढ़ेंगे बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। साथियों, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से इस पेपर में जितने भी क्वेश्चन बनते हैं हम सभी क्वेश्चनों को करेंगे। साथियों, इससे पहले हम आपकी हिंदी, सामाजिक विज्ञान, गणित और आपकी संस्कृत की वीडियो बना चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। साथियों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें करें जिससे सभी आपके जो दोस्त हैं, भाई बहन हैं, सभी का फ़ायदा हो सके। आइए स्टार्ट करते हैं। साथियों साथियों अगर आपको कोई डाउट नज़र आता है इस पेपर में या कोई क्वेश्चन गलत आता है तो आप कमेंट करके बता भी सकते हैं। इसमें पूछा है, क्वेश्चन नंबर पहला है, इसमें पूछा है निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा विकास के विषय में सही नहीं है। ये आपके चार ऑप्शन देखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के आपको करेक्ट आंसर बताना है कौन सा विकास के विषय में सही नहीं है। साथ ही इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी सांस्कृतिक परिवर्तन से विकास प्रभावित नहीं होता। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो। दो में पूछा है साथियों, बच्चों में संज्ञानात्मक विकास किसका परिणाम है। ये चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के करेक्ट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर दो का करेक्ट आंसर क्या होगा। इन चार ऑप्शनों में से पढ़ के आपको सही आंसर आपको बताना है। साथ का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी आनुवांशिकता और वातावरण की पारस्परिक क्रिया का। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। तीन में पूछा है विकास का वह चरण जब कोई जीव सबसे तेजी से किसी विशेष कौशल या विशेषता को प्राप्त कर सकता है क्या कहलाता है। ये नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तीन का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों, तीन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी संवेदनशील अवधि। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार। चार में पूछा है बच्चों का एक समूह अपने खेल को एक नृत्य रियलिटी शो पर आधारित करता है। एक जज को नकल करते हुए जफर मेज पर चढ़ता है और टिप्पणी करते हुए ताली बजाता बजाता है। इस उदाहरण में समाजीकरण की कौन सी संस्था निर्देशित है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चार का करेक्ट आंसर क्या होगा।
साथ ही क्वेश्चन नंबर चार का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी वह मीडिया कहलाती है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच। पाँच में पूछा है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का अनुसरण करते हुए विद्यार्थी, विद्यार्थियों को विकास की किस अवस्था पर जो संप्रत्यय प्रस्तुत करने चाहिए जिसमें परिकल्पना आधारित निग, निगमनात्मक तर्क की जरूरत पड़ती है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पाँच का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर पाँच का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी अमूर्त संक्रियात्मक। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छः। छः में पूछा है, सामूहिक एकालाप की अवधारणा किसके द्वारा दी गई है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छः का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर छः का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी जीन पियाजे। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात। सात में पूछा है, एक वाइगोत्स्कीय कक्षा कक्ष में सहपाठियों का एक समूह किसी सामान्य लक्ष्य पर पहुंचने के लिए कार्य कर रहा है, इस स्थिति में वो खाली स्थान में वयस्क है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सात का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर सात का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी सहयोगिक अधिगम। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। साथियों आठ में पूछा है, लेव वाइगोत्स्की का मान मानना था कि, नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर आठ का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों आठ का correct answer option number second सही हो जाएगा, यानी समस्या समाधान के दौरान बच्चों को संकेत देकर और उत्तर की तरफ पहुंचने वाले सवाल पूछकर पाठ प्रदान करनी चाहिए। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। नौ में पूछा है, कैलोन कैरोल गिली गिलीगन है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर नौ का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर नौ का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी का तर्क है कि कोहलबर्ग के नैतिकता सिद्धांत में नारीवादी नैतिकता जो देखभाल के आचार पर बल देती है, जिसकी अवहेलना की गई है। आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर दस। दस में पूछा है, बाल केंद्रित शिक्षा के समर्थकों का मानना है कि, नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर दस का करेक्ट आंसर क्या हुआ? साथियों क्वेश्चन नंबर दस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी व्यक्तिगत अनुभव अधिगम प्रक्रिया में केंद्रीय भूमिका निभाते हैं। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह में पूछा है, निम्न में से कौन सी बुद्धि गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत का सम्मिलित नहीं है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का करेक्ट आंसर क्या होगा?
साथ ही क्वेश्चन नंबर ग्यारह का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी सृजनात्मक बुद्धि। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। बारह में पूछा है, माध्यमिक विद्यालयों में लिंग भेद को दूर करने हेतु निम्न में से कौन सा कदम मददगार रहेगा? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बारह का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर बारह का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी जेंडर रूढ़िवादियों में लचीलेपन को बढ़ावा देना। आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह में पूछा है, एक अध्यापिका को आधुनिककर्ताओं की पसंदीदा अधिगम शैलियों संबंधित व्यक्तिगत विभिन्नताओं खालिस्तान करना चाहिए। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तेरह का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर तेरह का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी का सम्मान, यानी जो खाली स्थान है उस पर आएगा खा, का स्थान, यानी एक अध्यापिका को अधिगमकर्ताओं की पसंदीदा अधिगम शैलियों संबंधित व्यक्तिगत विशेषताओं का सम्मान करना चाहिए। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह में पूछा है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में विद्यार्थियों के आकलन हेतु प्रस्तावित समग्र 360 डिग्री बहुआयामी रिपोर्ट के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी रिपोर्ट में स्वयं पर और सहपाठियों का आकलन सम्मिलित होगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह में पूछा है, विद्यार्थियों में समालोचनात्मक सोच का मूल्यांकन करने का प्रभावी तरीका क्या है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही पंद्रह का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी बच्चों को प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करना और उनके जवाबों का विश्लेषण करना। आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह में पूछा है, दिव्यांग विद्यार्थियों के समावेशन के लिए क्या जरूरी है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सोलह का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी गैर भेदभाव। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह में पूछा है, पठन में कठिनाइयाँ जैसे कि अक्षरों का दर्पण, छवि, भ्रम और उत्क्रमण निम्न में से किसके अभिलक्षण हैं? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सत्रह का करेक्ट आंसर क्या होगा?
साथियों क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी वाचन वैकल्य। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह। अठारह में पूछा है गतिशील दिव्यांगता निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में चुनौती पैदा करती है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अठारह का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर अठारह का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी वस्तुओं के स्थानांतरण संबंधी विशिष्ट क्रियाकलापों का कार्यान्वयन करना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। उन्नीस में पूछा है जो विद्यार्थी जिन्हें लेखन वैकल्य है उनकी ज़रूरतों की पूर्ति हेतु तो एक अध्यापिका को क्या करना चाहिए? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी आकलन में मौखिक तरीके अपनाने चाहिए। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बीस। बीस में पूछा है प्रतिभाशाली और मेधावी विद्यार्थियों को क्या करना चाहिए? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर बीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी चुनौतीपूर्ण अधिगम परिवेश मिलना चाहिए। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस। इक्कीस में पूछा है विद्यार्थियों में संप्रत्यात्मक अधिगम हेतु एक अध्यापिका को निम्न में से किसका प्रयोग टालना चाहिए? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर इक्कीस का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी विषयों को जटिल से सरल क्रम में लगाना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस। बाईस में पूछा है निम्न में से कौन सा सवाल विद्यार्थियों में अधिसंज्ञान कौशलों को बढ़ावा देने में मददगार होगा? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर बाईस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर बाईस का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी दिए गए सवाल को सुलझाने के लिए आप अपने क्या सोपान अपनाएं। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस। तेईस में पूछा है विद्यार्थियों में अर्थपूर्ण अधिगम को सुसाध्य करने में निम्न में से कौन सा सहायक है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तेईस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही तेईस का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी खोज अधिगम और ज्ञान के निर्माण के लिए एक प्रेरक वातावरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस। चौबीस में पूछा है एक प्रभावी अध्यापक है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौबीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही चौबीस का correct answer option number second सही हो जाएगा, यानी अपने विद्यार्थियों की भावनात्मक आवश्यकताओं का ध्यान रखता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस। पच्चीस में पूछा है साथियों माध्यमिक विद्यार्थियों में विद्यार्थियों को पढ़ाने के लिए वांछनीय तरीका कौन सा है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के करेक्ट आंसर आपको बताना है। साथियों वांछनीय तरीका कौन सा है?
इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी विद्यार्थियों को समस्या समाधान के लिए बहुविधि तरीकों को खोजने के लिए प्रोत्साहित करना। आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर छब्बीस। छब्बीस में साथियों खाली स्थान भरना है। उन्मुखी लक्ष्य विद्यार्थियों को लंबे समय तक आंतरिक प्रेरणा देगा, यानी खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों छब्बीस का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी अधिगम, यानी खाली स्थान की जगह पर आएगा अधिमक अधिगम उन्मुखी लक्ष्य विद्यार्थियों को लंबे समय तक आंतरिक प्रेरणा देंगे। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। सत्ताईस में पूछा है भ्रांतियां, नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है भ्रांतियां क्या हैं। साथ ही इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी अधिगम प्रक्रिया का आकृतिक अधिगम प्रक्रियाओं का प्राकृतिक अंग है, यानी जो आपकी भ्रांतियां हैं ये अधिगम प्रक्रियाओं का प्राकृतिक अंग है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। अट्ठाईस में पूछा है कथन ए दे रखा है विद्यार्थियों को अपने आसपास होने वाली विभिन्न घटनाओं के कारणों का अंदाजा लगाने के लिए बढ़ावा देना चाहिए। तर्क are they रखा है बच्चे अपने आसपास दिखी हर घटना का कारण खोजना चाहते हैं और उनकी कारण व्याख्या उन्हें लघु सिद्धांतों के निर्माण की ओर ले जाती है। सही विकल्प चुनें। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है जो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, जिसमें ए और आर दोनों सही हैं और आर सही व्याख्या करता है ए की, यानी इसमें आपका ए भी सही है और इसमें आपका आर भी सही है। जो आपका जो आर है ये सही व्याख्या करता है ए की। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस। उनतीस में कथन ए दे रखा है अध्यापिका को नए संप्रत्ययों को बच्चों के पूर्व अनुभवों से जोड़ने का प्रयत्न करना चाहिए। तर्क are they रखा है अधिगम एक निरंतर प्रक्रिया है जो विद्यालय के बाहर भी होती है। सही विकल्प चुनें। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर उनतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर उनतीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, जिसमें ए और आर दोनों सही हैं और आर सही व्याख्या करता है ए की, यानी आपका इसमें ए भी सही है और आर भी सही है। जो आपको आर है ये सही व्याख्या करता है ए की। आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर तीस। तीस में पूछा है किसी दिए गए विषय पर ज्ञान और संबंधों को व्यवस्थित और प्रस्तुत करने का चित्रात्मक उपकरण क्या कहलाता है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर तीस का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी संप्रत्यय चित्रण। साथियों बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के जितने भी क्वेश्चन बनते थे हमने इस वीडियो में सभी कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें।
जैसे ही आपको ये दूसरी नई वीडियो चढ़ाएंगे तो आपके तक नोटिफिकेशन जरूर पहुंचेगा अगर आप चैनल सब्सक्राइब कर देंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।